इसके नीचे सेवेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड और सेवेंटी थाउजेंड थ्री फिफ्टी आसपास में एक रेड कैंडल क्लोजिंग हुआ तो seventy thousand and sixteen thousand nine fifty तक भी हम मार्केट में देख सकते हैं। हाय हेलो नमस्ते सभी को स्वागत है आपका YouTube channel SK trade, this is Pradeep. And आज का वीडियो है weekly market analysis. Weekly market analysis में हम NIFTY50 और बैंक निफ्टी चार्ट एनालिसिस कर रहे हैं, वो भी तीन टाइम फ्रेम में, weekly time frame, one day time frame and fifteen minute time frame. And before हम वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हिट the bell icon, आपको नया वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा और लाइक एंड शेयर कीजिए। Let's start to video. Okay friends, आप देख सकते हैं मैंने NIFTY50 वीकली चार्ट ओपन किया है। ओके, वीकली चार्ट में इस वीक का कैंडल ऑलमोस्ट एक स्ट्रॉन्ग बेरिशनेस कैंडल क्रिएट हुआ है। एंड प्रीवियस लोस देखे तो आप ऑलमोस्ट एक वीक बनता था एक सपोर्ट लेवल पे, मगर इस बार एक स्ट्रॉन्ग बॉडी बना हुआ है एंड क्लोजिंग भी एग्जैक्टली एक सपोर्ट लेवल पे ही क्लोजिंग हुआ है। आप इसका लो देख सकते हैं, लो आता है और फिफ्टी एम ए का और ऊपर लेवल पे आता है सेवेंटी थाउजेंड एट हंड्रेड का, इधर ट्वेंटी एम ए आता है। एंड ऑलमोस्ट आप फिफ्टी एम के ऊपर मार्केट सपोर्ट लेके उसके ऊपर क्लोजिंग लिए। अभी if suppose next week में इसके नीचे एक कैंडल क्लोज हुआ तो वीकली चार्ट में हम फिर से seventy thousand and sixteen thousand nine fifty तक हम मार्केट में देख सकते हैं, रिस्पेक्ट भी कर सकते हैं मार्केट में। मगर ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन रहा है, इधर एक शोल्डर का कंप्लीट हुआ लेफ्ट शोल्डर एंड अभी हेड बना रहे हैं, अभी हेड कंप्लीट हुआ तो फिर से एक राइट शोल्डर बनाने का कोशिश करेगा, थोड़ा बहुत हाई करेगा। हाई मतलब ऑलमोस्ट सेवेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक आ आता है। ओके, इधर से हाई करके फिर से मार्केट एक लो कर सकते हैं, मगर हमको if suppose market एक सेवेंटी थाउजेंड रेस्पेक्ट करने के बाद हमको सेवेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड एक इंपॉर्टेंट साइकोलॉजी लेवल लेवल रहेगा रेजिस्टेंस पे, सपोर्ट लेवल पे सेवेंटी थाउजेंड रहेगा हमको वीकली चार्ट में। और सेवेंटी थाउजेंड एट हंड्रेड और सेवेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के ऊपर मार्केट तब तक क्लोजिंग नहीं देता, तब तक के लिए मार्केट वीकनेस रहेगा। एंड अभी हम डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे। ओके, डेली टाइम फ्रेम में देख सकते हैं इसमें भी एक स्ट्रॉन्ग बेरिशनेस दिखाई दे रहा है। ऑलमोस्ट थ्री डेज का कैंडल देख सकते हैं, ऑलमोस्ट एक स्ट्रॉन्ग बेरिशनेस दिखाई दे रहा है और वो भी टू हंड्रेड के नीचे, टू हंड्रेड ई एम ए के नीचे मार्केट क्लोजिंग हुआ है। अभी इसमें आप देख सकते हैं मैंने resistance trend line support level सभी ड्रॉ किए हैं। अभी सपोर्ट ले रहे हैं मार्केट सेवेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड को ले रहे हैं। अभी हमारा टू हंड्रेड का ई एम ए आता है सेवेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड आसपास में आता है। ओके, अभी उसके नीचे क्लोजिंग हुआ ऑलमोस्ट तीन दिन से, मतलब इसका मतलब है ऑलमोस्ट मार्केट में ना एक बेरिश स्टार्ट हो चुका है। अभी इसमें देख सकते हैं प्रीवियस का लो देखे तो आप, आपको पूरा सपोर्ट लेवल पे वीक्स दिखने के लिए मिलता है, मगर इधर देखिए आप ऑलमोस्ट एक स्ट्रॉन्ग कैंडल्स मिल रहे हैं आपको, बॉडीज मिल रहे हैं। मतलब इसका मतलब है मार्केट में एक सेलिंग जोन आ रहा है मार्केट में। अभी सिक्सटीन थाउजेंड नाइन फिफ्टी तक भी हम जा सकते हैं मार्केट में if suppose seventy thousand four hundred के नीचे मार्केट क्लोजिंग हुआ तो। इसके नीचे सेवेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड और सेवेंटी थाउजेंड थ्री फिफ्टी आसपास में एक रेड कैंडल क्लोजिंग हुआ तो seventy thousand and sixteen thousand nine fifty तक भी हम मार्केट में देख सकते हैं। बहुत बार इधर बहुत दिन से ये लेवल पे ही मार्केट रेस्पेक्ट करके बाद में ब्रेक दिया था एंड अभी भी मार्केट में इस लेवल के अंदर आए तो नेक्स्ट कमिंग दो वीक में सेवेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड और सेवेंटीन थाउजेंड के बीच में ही रह सकते हैं मार्केट में। ओके, एंड इसके वजह से वेट करना पड़ेगा आपको, थोड़ा बहुत साइडवेज में जा सकते हैं, वही पाँच सौ का पाँच सौ पॉइंट्स का अंदर ही मार्केट रह सकते हैं अपकमिंग डेज में। हम टू हंड्रेड के टू हंड्रेड ई एम है ना सेवेंटी थाउजेंड फाइव फिफ्टी और सेवेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड इसके ऊपर एक ग्रीन कैंडल क्लोज होना चाहिए, तब भी एक बार हाई मतलब बाइंग करके जा सकते हैं। हमारा ज़्यादा नहीं रहेगा टारगेट, सेवेंटी थाउजेंड एट हंड्रेड तक हमारा टारगेट रहेगा, सेवन फिफ्टी और seven seventy thousand eight hundred तक टारगेट रहेगा। उधर से फिर से हम स्क्वायर ऑफ करेंगे, क्योंकि मार्केट में ना ये एक रेजिस्टेंस जोन है, रेजिस्टेंस लेवल है, उधर उधर रेस्पेक्ट करने के बाद फिर से रिजेक्शन हो सकते हैं। ओके, एक सेलिंग जोन रहते हैं, हम वेट करना पड़ेगा वो रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के लिए, इसीलिए उस दिन का हमको प्रॉफिट मिल रहा था, हम प्रॉफिट बुक बुक करके बाहर आ सकते हैं नेक्स्ट वीक में। ओके, एंड अभी हम फिफ्टीन मिनट्स में देखेंगे मार्केट कहाँ कहाँ एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ले सकते हैं करके। ओके, NIFTY50 का फिफ्टीन मिनट चार्ट ओपन किया। ओके, फिफ्टीन मिनट्स में देख सकते हैं एक शार्प फॉल आया। शार्प फॉल आने के बाद मार्केट थोड़ा बहुत एक पॉज लिया, मार्केट में साइडवेज का पॉज लिया। पॉज लेने के बाद उसको ब्रेक किया, ब्रेक करके अभी नीचे एक साइडवेज मार्केट कर रहे हैं, मतलब ऑलमोस्ट सेवेंटी थाउजेंड थ्री फिफ्टी और सेवेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड इस रेंज पे मार्केट रह सकते हैं। एक थोड़ा बहुत साइडवेज करके मार्केट फिर से नीचे लेवल का ब्रेक कर सकते हैं, सेवेंटी थाउजेंड थ्री फिफ्टी का ब्रेक कर सकते हैं, मगर थोड़ा बहुत एक साइडवेज होने का चांसेस है नेक्स्ट वीक में, हम देखेंगे। और अभी देख सकते हैं मैंने इधर रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल्स ड्रॉ किए। ओके सर, दो सपोर्ट लेवल्स आते हैं, सेवेंटी थाउजेंड फोर थर्टी वो प्रीवियस का लो है, प्रीवियस ट्रेडिंग सेक्शन का लो है, एंड सेकंड सपोर्ट आता है seventy thousand three fifty. Okay, and resistance आते हैं हमारा seventy thousand four eighty six वो and seventy thousand five thirty seven and seventy thousand five ninety two, ये लेवल्स आते हैं रेजिस्टेंस लेवल के लिए। ओके, अभी मार्केट में ना if suppose एक गैप अप में ओपन हुआ तो वेट कीजिए seventy thousand four thirty seven respect करने के। If suppose इसके ऊपर गैप अप ओपन होने के बाद एक शार्प मूव दे सकते हैं अपर लेवल पे seventy thousand three five thirty तक एक जा सकते हैं। ओके, फाइव थर्टी को रेस्पेक्ट करने के बाद थोड़ा बहुत इधर टाइम स्पेंड करके अपर लेवल पे ब्रेक दे तो हम एक बाइंग पोजिशन बना सकते हैं। सेवेंटी थाउजेंड फाइव नाइन्टी तक भी हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा। ये लेवल भी ब्रेक हुआ तो फिर से हम सेवेंटी थाउजेंड सिक्स फिफ्टी तक भी जा सकते हैं मार्केट में, सिक्स हंड्रेड और सिक्स फिफ्टी तक भी हम जा सकते हैं मार्केट में। Okay, and if suppose market sustain नहीं हुआ सेवेंटी थाउजेंड फाइव थर्टी और सेवेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड को रेस्पेक्ट करने के बाद फिर से मार्केट उधर रिजेक्शन हुआ तो हम वेट करेंगे seventy thousand four eighty six और seventy thousand five thirty five fifty को सपोर्ट करने का। If suppose market इधर रेस्पेक्ट किया बाद में इधर सेलिंग आए तो वेट करेंगे इधर से एक पुल बैक आने के लिए। ओके, अपर लेवल पे ये तब भी हम बाइंग करेंगे, वो भी सेवेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ऊपर ब्रेक हुआ तो, अदरवाइज ब्रेक करने का नहीं, क्योंकि मार्केट में ना एक हाई बनाते उधर से रिजेक्शन होके फिर से हाई करने की कोशिश करते, मगर सस्टेन नहीं होता, उधर डबल टॉप बना के फिर से मार्केट लोअर लेवल पे मूवमेंट करना स्टार्ट कर देता, इसलिए हमको वेट करना पड़ेगा। If suppose आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हो तो मिड मिड रेंज पे सेवेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के ऊपर ही कर सकते हैं, अदरवाइज सेवेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पे एक सेलिंग भी आ सकते हैं मार्केट में। ओके, उधर बाइंग करने का ना सेलिंग करने का। एंड बाइंग करना चाहते तो आप सेवेंटी थाउजेंड फाइव थर्टी या सेवेंटी थाउजेंड फाइव ट्वेंटी के ऊपर मार्केट ब्रेक होके ऊपर जा रहे तो तब भी आप बाइंग कर सकते हैं, अदरवाइज आप सेलिंग करके भी जा सकते हैं फाइव Seventy thousand five five thirty और इस रेंज में फिर से मार्केट सेलिंग कर रहे तो आप सेलिंग करके जा सकते हैं मार्केट में। Okay and if suppose market sideways में रहे तो वेट कीजिए seventy thousand four eighty six okay seventy thousand four eighty six और seventy thousand four twenty okay ये लेवल्स ब्रेक होना चाहिए दोनों के मतलब अपर ऊपर लेवल पे तो ब्रेक होना चाहिए या डाउन साइड पे ब्रेक होना चाहिए, तब भी आप ट्रेड कर सकते हैं। अदरवाइज मार्केट इस रेंज में रहे तो आप ट्रेड नहीं ले सकते। ओके ये आपका स्टॉप लॉस पूरा हिट हो जाएगा। ओके आप लॉस में चला जाएगा, इसीलिए वेट कीजिए प्राइस एक्शन के लिए। एंड if suppose market एक गैप डाउन में ओपन हुआ तो ओके गैप डाउन आ सकते हैं सेवेंटी थाउजेंड फोर थर्टी इसके नीचे मार्केट एक ब्रेक हुआ तो वेट कीजिए सेवेंटी थाउजेंड थ्री हंड्रेड और सेवेंटी थाउजेंड थ्री फिफ्टी तक मार्केट जा सकते हैं। Okay market seventy thousand three fifty एक रेस्पेक्ट किया तो हम इधर से एक बाइंग करके जा सकते हैं और सेवेंटी थाउजेंड फोर थर्टी तक भी फिर से हमारा रीटेस्टिंग रहेगा। ओके if suppose market इधर से टेस्टिंग करके फिर से इधर से रिजेक्शन हुआ तो हम फिर से इधर एक सेलिंग करके जा सकते हैं, इसके ऊपर स्टॉप लॉस लगाएंगे और हमारा टारगेट रहेगा seventy thousand three fifty. And ये लेवल्स रहेगा NIFTY50 में। अभी बैंक निफ्टी में देखेंगे, बैंक निफ्टी में देख सकते हैं वीकली चार्ट ओपन किया है, इसमें भी एक स्ट्रॉन्ग बेरिशनेस दिखाई दे रहे हैं। अभी if suppose next week में भी एक रेड कैंडल हुआ तो हम फिर से seventy sorry thirty eight thousand तक भी हम देख सकते हैं मार्केट में, थर्टी एट थाउजेंड और thirty nine thousand five hundred तक भी हम मार्केट में आ सकते हैं। मगर एक सपोर्ट लेवल है थर्टी एट थाउजेंड और thirty eight thousand five hundred एक सपोर्ट लेवल है। मार्केट इधर तक भी आके फिर से मार्केट अपर लेवल पे मूवमेंट कर सकते हैं। ओके, एक सपोर्ट लेवल है, सपोर्ट लेवल पे अभी मार्केट एक शोल्डर बना सॉरी शोल्डर बना चुका है, लेफ्ट शोल्डर, अभी हेड बनाने का कोशिश कर रहे हैं। If suppose thirty nine thousand five hundred और थर्टी एट थाउजेंड आसपास में फिर से मार्केट आके एक सपोर्ट कर रहे तो हेड एंड शोल्डर पैटर्न कर रहे हैं, कंफर्मेशन मिलेगा हमको मार्केट में। या मार्केट में ऐसा ट्रेंड लाइन में ड्रॉ किया तो भी एंगल पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया तो भी इधर भी एक हेड एंड शोल्डर बनता है। ओके एंड ऑलरेडी मार्केट उसको रिस्पेक्ट कर रहे हैं, फिर से एक हाई करके मार्केट उधर से रिजेक्शन भी कर सकते हैं। ओके, मगर वेट करना पड़ेगा आपको। If suppose next week में इधर एक कैंडल क्लोजिंग हुआ तो फिर से एक सेलिंग आ सकते हैं और thirty eight thousand sorry thirty eight thousand and thirty nine thousand five hundred तक भी हम जा सकते हैं मार्केट में। अभी हम डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे। Okay, bank Nifty daily time frame open किया है, डेली टाइम फ्रेम में देख सकते हैं इसमें भी एक स्ट्रॉन्ग बेरिशनेस दिखाई दे रहे हैं। और लास्ट टू डेज का कैंडल आप देखें तो ऑलमोस्ट टू हंड्रेड के नीचे मार्केट क्लोजिंग है और स्ट्रॉन्ग बॉडी भी बनाया हुआ है टू हंड्रेड के आसपास में। मगर एक टू हंड्रेड का एक सपोर्ट जोन है मार्केट में, ये मार्केट कितना देर तक इसके ऊपर सस्टेन करता है वो इंपॉर्टेंट है। If suppose next week में भी इसमें एक कैंडल्स क्रिएट हुआ तो साइडवेज का मार्केट किए तो फिर से हम टू हंड्रेड के ऊपर ही सपोर्ट कर सकते हैं और फिर से अपर लेवल पे मूवमेंट कर सकते हैं, क्योंकि एक डबल पैटर्न बन सकते हैं मार्केट में। ओके एंड मार्केट में ना if suppose two hundred के नीचे और एक कैंडल क्लोजिंग हुआ तो नेक्स्ट वीक में, वो भी मंडे एक रेड कैंडल क्रिएट हुआ तो फिर से हम वीकली में मैंने बताया ना thirty nine thirty nine thousand five hundred और थर्टी एट थाउजेंड ये लेवल्स तक भी मार्केट में हम जा सकते हैं, मूवमेंट कर सकते हैं। ओके, अभी हम फिफ्टीन मिनट्स में देखेंगे मार्केट कहाँ कहाँ सपोर्ट ले सकते हैं करके। फिफ्टीन मिनट चार्ट ओपन किया फिफ्टीन मिनट्स में। ओके, फिफ्टीन मिनट्स में देख सकते हैं support and resistance level draw किए। ओके, रेजिस्टेंस आते हैं forty thousand fifty, forty thousand one ninety, forty thousand three fifty. Supports आता है thirty nine thousand eight eighty seven, thirty nine thousand seven sixty four, thirty nine thousand six hundred and thirty nine thousand four fifty. ये लेवल्स आते हैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। अभी इसमें आप रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन देख सकते हैं ब्लू कलर का। ओके, अभी मार्केट में है ना, एक सपोज गैप अप में ओपन हुआ तो मार्केट फर्स्ट टेस्ट करेगा फोर्टी थाउजेंड फिफ्टी को। ओके, क्योंकि बार बार लास्ट ट्रेडिंग सेक्शन में उधर रेस्पेक्ट कर रहा था फोर्टी थाउजेंड आसपास में। अभी मार्केट में आप देख सकते हैं मार्केट में इधर से मैं नीचे से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया था, मार्केट एक अच्छा खासा एक सपोर्ट लेके मार्केट अपर लेवल पर मूवमेंट कर रहे हैं। अभी भी देख सकते हैं वही सपोर्ट ट्रेंड लाइन को ही मार्केट रेस्पेक्ट कर रहे हैं। ओके, उधर से रेस्पेक्ट करके अपर लेवल पर मूवमेंट किया था। If suppose Monday gap up में ओपन हुआ तो फर्स्ट टेस्टिंग करेगा फोर्टी थाउजेंड फिफ्टी, उधर से रिजेक्शन भी होता है फोर्टी थाउजेंड से, क्योंकि मार्केट से फोर्टी थाउजेंड पे ज़्यादा सेलिंग हो रहा था, बार बार फोर्टी थाउजेंड को रेस्पेक्ट करता है, उधर से रिजेक्शन हो रहा था मार्केट लास्ट ट्रेडिंग सेक्शन में। If suppose market उधर रेस्पेक्ट करने के बाद फोर्टी थाउजेंड से एक रिजेक्शन आ सकते हैं, फिर से market thirty nine thousand nine hundred respect करके इधर से एक ऊपर लेवल पे वो मूवमेंट किया था, हम इधर से एक बाइंग करके जा सकते हैं और हमारा टारगेट रहेगा forty thousand fifty first target. और ए लेवल भी ब्रेक किया तो हम फिर से और एक इधर लॉट ऐड कर सकते हैं या फ्रेश बाइंग भी कर सकते हैं इधर भी जाके। ओके, फ्रेश बाइंग किया तो फिर से हमारा टारगेट रहेगा forty thousand one ninety, forty thousand two hundred and forty thousand three fifty तक भी हमारा टारगेट रहेगा मार्केट में। मगर फोर्टी थाउजेंड थ्री फिफ्टी में एक सेलिंग आ सकते हैं, फोर्टी थाउजेंड थ्री फिफ्टी और फोर्टी थाउजेंड टू हंड्रेड पे एक सेलिंग आ सकते हैं, मगर हमारा टारगेट बहुत बड़ा नहीं रहेगा, फोर्टी थाउजेंड टू हंड्रेड और फोर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड तक का हमारा टारगेट रहेगा। उधर रेस्पेक्ट के तो हम सेल मतलब हमारा टारगेट हम पूरा करके जा सकते हैं। If suppose आप स्टॉप लॉस ट्रेल करके भी जा सकते हैं पीछे पीछे, मतलब कैसे मार्केट अपर लेवल पर मूवमेंट करेगा वैसे ट्रेल करके जा सकते हैं आप मार्केट में। If suppose market एक गैप डाउन में ओपन हुआ तो गैप डाउन आ सकता है almost forty thirty nine thousand eight hundred के नीचे, एट एट हंड्रेड और एट एटी के नीचे आ सकते हैं gap down. Gap down open हुआ तो फर्स्ट टारगेट रहेगा हमारा thirty nine thousand seven sixty four. Okay, seven sixty four, seven six seven fifty, एक ये आसपास में मार्केट एक रेस्पेक्ट कर सकते हैं। इसको ब्रेक किए तो हम फिर से इधर इसके नीचे सेलिंग करके जा सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस का लो है ना वो इंपॉर्टेंट है। ये लेवल ये लो को ब्रेक किए तो thirty nine thousand seven sixty का फिर से हम thirty nine thousand six hundred और thirty nine thousand four fifty तक भी हम देख सकते हैं मार्केट में। ओके, if suppose market एक सपोर्ट करके thirty nine thousand seven fifty के ऊपर एक सपोर्ट करके ऊपर लेवल पे मूवमेंट कर रहे तो हम वेट करेंगे ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने का, thirty nine thousand nine hundred और thirty nine thousand eight eighty seven ये ब्रेक होने का। If suppose इसके ऊपर ब्रेक करके इस सपोर्ट किए तो हम इधर एक सपोर्ट पे बाइंग करेंगे, इसके नीचे स्टॉप लॉस लगाएंगे, हमारा टारगेट रहेगा forty thousand fifty and forty thousand one ninety तक भी हमारा टारगेट रहेगा मार्केट में। ओके, ये लेवल्स रहेगा NIFTY50 और बैंक निफ्टी चार्ट में। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हिट the bell icon, आपको नया वीडियो को नोटिफिकेशन मिलेगा और लाइक एंड शेयर कीजिए। And thank you for watching, keep support us.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.